नाइस साइंटिस्ट ने हाली में एक काफी इंटरस्टिंग डिस्कवरी किया है रिशोर्चर्स ने अभी तब का सबसे बड़े बैक्टिरिया को डिस्कवर किया है जिसका साइज है दो सेंटिमेटर और जितने भी आर्टिकल इस डिस्कवरी वे पब्लिश होए है मेरी हिसाब से वो इस डिस्कवरी को इतना डीपली डिस्कवरी नहीं कर रहे है वो इस बात का तो mention कर रहे हैं कि कैसे दो centimeter एक bacteria का size होना कितना unusual है लेकिन इस बात का discussion किसी भी article में नहीं है कि वो interesting किस रूप में है और ये discovery क्यों इतनी critical है तो as a student of biology मुझे लगता है कि कुछ aspects है इस discovery के जो मैं better तरीके से explain कर सकता हूँ तो सबसे पहले हम jargon के बात कर लेते हैं कुछ basic jargon को discuss कर लेते हैं इस bacteria का scientific name है थायो margarita magnificence नाम से दो चीजे पता चल रही है magnificence यानि ये bacteria काफी बड़ा है दूसरी चीज थायो थायो यानि sulfur और ये जो bacteria है वो sulfur oxidizing है जैसे हम glucose को oxidize करते हैं CO2 के अंदर वैसे ही ये hydrogen sulfide को oxidize करता है sulfate के अंदर इस bacteria का size है 2 cm जो की काफी unusual है एक bacteria के लिए प्रोकाइरेट के लिए और जब मैं प्रोकाइरेट बोलता हूँ तो मेरा मतलब है bacteria क्योंकि प्रोकाइरेट के अंदर basically bacteria and archibacteria आता है तो जब मैं प्रोकाइरेट बोलू या bacteria एक ही बात है तो जो पहला एक unusual thing है जो इस discovery को interesting बनाती है वो I think जो भी जिसमें भी elementary biology को study किया है वो इस बात से relate कर पाएगा जिसमें 10th level biology भी पढ़ा है तो वो भी इस बात को समझ पाएगा जब हम प्रोकाइरेट और युकाइरेट के बीच में difference देखते हैं तो सबसे पहली चीज हमें जो पता ही जाती है वो यह है कि प्रोकाइरेट का जो size है वो micrometer के अंदर ही fix है तेकि युकाइरेट का जो size है वो काफी एक तरह से free है उसका जो size है उसकी range काफी बड़ी है micrometer से mm तर तो ज़रूर एक bacteria का size जो की 2 cm है वो काफी unusual है जितनी भी आप college textbook उठा के देखें या इवन reference book भी उठा के देखेंगे तो सब में जो यह size है वो micrometer में ही दे रखा है या like range जो है वो एक narrow band में ही शोकर रखी है तो ज़रूर जो ह था prokariot के बारे में कि prokariot का size है वो micrometer तक ही limited है वो जरूर चेंज होगा यह ज़रूर जानना जरूरी है कि prokariot का size micrometer तक ही क्यों fix है ऐसा क्यों है कि eukariot का size mm तक जा सकता है लेकि prokariot सिरफ एक limited size सक ही limited थे like micrometer की range तक ही limited थे इसको जानने के लिए हमें surface to volume ratio जानना से पहले हमें समझना होगा square cube low कि क्या है square cube low square cube low को basically discover किया था हमारे gallery गैलिली और गैलिली ने 1630 क्या रहुआ है यह लोग basically यह कहता है कि अगर किसी shape का size को increase किया जाए तो इसको जो volume increase होगा वो ज्यादा rate से होगा surface area के comparison में इसको हम एक example से समझेंगे असान example से और इस example में हम sphere shape को consider करेंगे क्योंकि जब हम cell की बात करते हैं तो generally हम cell को एक perfect sphere के रूप में देखते हैं calculations को easy बनाने के लिए हालगी जो cells है वो perfect sphere नहीं होती cell irregular shape की भी हो सकती है लेकिन calculations को असान करने के लिए हम फिलाल cell को as a sphere देखते हैं और देखते हैं कि कैसे यह low important है और कहां कहां यह इस low का size increase क्या जाए तो उसका volume जो है वो ज्यादा rates increase होगा surface area के comparison में तो अगर हम example लेते हैं स्फेर का तो sphere के surface area का formula है surface area of sphere is equal to 4 pi r square और surface sphere के volume का formula है 4 by 3 pi r cube और अभी के लिए calculations को मातर easy बनाने के लिए हम pi को 3 consider करेंगे I know mathematics के students के लिए यह काफी एक painful experience हो सकता है लेकिन biology के students के लिए सबसे बड़ा काम रहता है कि calculations को easy करना क्योंकि mathematics के students I think calculations को पसंद करते हैं और biology के दो students है वो उनको phobia रहता है calculations से तो हम देखते हैं sphere के लिए अगर एक sphere consider करें जिसकी radius 1 cm है तो उसके लिए surface area क्या होगा surface area for r is equal to 1 cm तो 4 x 3 x r square जो कि 1 का square है तो यह हो जाएगा 12 cm square यानि एक sphere जिसका radius 1 cm है उसका surface area है 12 cm square और अगर आप volume देखें उसी sphere का जिसकी radius 1 cm है तो उसकी volume आजाएगी 4 x 3 x r cube जो कि 1 का cube है यह हो जाएगा 4 cm cube यानि एक sphere जिसकी radius 1 cm है उसका volume है 4 cm और उसका surface area है 12 cm square अब अगर हम उस radius को sphere की radius को एक unit बढ़ाए यानि एक cm से 2 cm कर दे तो देखते हैं कि surface area और volume पर क्या effect होगा surface area when r is equal to 2 cm 4 x 3 x 4 तो यह हो गया 48 cm square जब radius 2 cm है sphere की तो हमारा surface area आ रहा है 48 cm square अब देखते हैं volume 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 when r is equal to 2 cm 4 x 3 x 2 cube 3 x 3 frequency तो यह आगया 32 cm cube यानि जब r is equal to 2 cm तो sphere का volume है 32 cm cube अभी कुछ interesting नहीं है राइट लेकिन अगर हम volume का ratio लिए नहीं वाली volume और पूरानी वाली volume यानि जब जब radius 2 cm था उस तैंग की volume और जब radius 1 cm था वो उस volume का ratio ले यानि v2 by v1 ले तो देखते हैं क्या ratio हाता है 32 by 4 cm right 32 by 4 equal to 8 cm3 से cm3 के और अगर ऐसा ही हम surface area के लिए भी करें surface area यानि s2 by s1 s2 है हमारे पास 48 और s1 है 12 48 by 12 is equal to 4 तो इस ratio से साफ देखने को मिल रहा है कि जो volume है वो 8 के factors increase हुआ है और surface area 4 के factors increase हुआ है तो यानि square cube low एक्तम valid है यहाँ पर right और अब एक दूसरी चीज भी हम करेंगे हम compare करेंगे जो surface area है जब radius 1 cm था उसके ratio को volume के साथ जब radius 1 cm था तो देखते हैं क्या ratio आ रहा है जब radius 1 cm था तो हम surface by volume ratio लेंगे surface area by volume ratio लेंगे देखते हैं क्या ratio आएगा तो surface area क्या था 12 12 by 4 तो यह आएगा 3 और ऐसा ही हम करेंगे second case के साथ जब radius 2 था तब हम देखेंगे surface area to volume ratio क्या था तो surface area उसके था 48 और volume था 32 यह अप्रोब्स आ जाएगा 1.5 तो यह देखने को मिल रहा है कि पहले case में जो surface area to volume ratio था वो था 3 और दूसरे case में जब हमने radius को सिरफ 1 unit increase किया तो surface area to volume ratio आदा हो गया पहले वाले की comparison है ठीक है यह इतना important cue है अब हम next example से देखते हैं ठीक है तो कभी बारबर शोप पर आप गए हैं और ठंड के time पर कई बर क्या गरते हैं कि यह ठंडा पानी जब वो बालों को humidify करते हैं तो कोशिज करते हैं कि जो है ठंडा पानी एक तरसे हमें irritate ना करें तो diffuser के अंदर यह जो spraying का जो भी उनका canister होता है उसके अंदर वो गरम पानी उडेल देते हैं लेकिन जब वो spray होता है यानि diffuser से droplets निकलते हैं पानी के और हमारे skin पर पढ़ते हैं तो ठंडे लगते है डाला गया है उसमें गरम पानी लेकिन फिर भी वो droplets जब हमारे skin पर पढ़ेंगे तो ठंड देते हैं थंडे लगते हैं तो उसका क्या reason है गरम पानी कैसे ठंडा मैसूस हो रहा है बेसिकली यहां इस surface to volume ratio का ही रूल है देखो जब पानी को हमने droplets के रूप में release किया क्योंकि जो diffuser का spraying mechanism है जो spraying वाला pipe है उसकी width काफी कम है जिसके कारण जो water release होगा वो small droplets के रूप में होगा तो droplets का surface area है वो काफी ज़ादा है एक पानी closed container में है उसके comparison में तो surface area क्योंकि ज़्यादा है droplets का तो ज़्यादा surface area available होगा environment के साथ interact करने के लिए और तो जब ज़्यादा surface area available होगा interaction के लिए तो heat exchange भी इतना ही quick होगा ठीक है heat exchange क्योंकि भाहर ठंड़ा environment है तो ठंड़े environment के साथ जो water heat exchange करेगा water droplets जो गरम droplets है जिसका temperature ज़्यादा है वो sorry जिसका heat ज़्यादा है वो exchange करेंगे heat environment के साथ और ठंड़े हो जाएंगे यानी room temperature पर पहुँच जाएंगे और हमारी जब skin पर पढ़ेगा तो वो हमें ठंड़क एहसास होगा एक दूसरा एक ज़्यांग पर ले लेते हैं यह मैं भी इसकी लेंग़ेश थोड़ी complex करती मैंने अगर आप refrigerator से ice block निकाले आपने एक वैसल के इंदर बरफ जमाई ठीक है और आपने उसको अपने वैसल से निकाल दिया और उसको record करना कि कितना time लग रहा है उस बरफ को melt होने में ठीक हम मानते हैं hypothetical number है कि 10 मिनट लग रहा है उसको melt होने में पूरा ठीक है अब क्या गरना अगली बार उसी वैसल के इंदर ice को जमाना मतलब पानी को जमाना और वैसल से उसको ice को निकाल देना और उसको 10 से 15 pieces के अंदर तोड़े देना और फिर देखना कि melting time कितना हो रहा ह तो जरूर एक observation तो होगा कि जो melting time है वो reduce हो गया है क्यों reduce हो गया है वही reason surface area जो है जादा बढ़ गया है अब क्यूंकि 15 piece हो गया है बरफ के तो जादा surface area available है environment के साथ heat exchange करने के लिए जिसके कारण होगा ये कि ice जो है वो जल्दी melt हो जाएगा ठीक है और एक-दो example अगर हम और सोचनी की कोशिज करें तो like I think ये example सही होगा अम लंग्स का example दे सकते हैं like लंग्स के अंदर जो है branching है छोटी-छोटी alvelois है तो अगर क्या हो कि अगर मैं इस branching को replace कर दूँ एक मतब छोटी-छोटी-छोटी alvelois को replace कर दूँ एक पड़ी सी alvelois के साथ यानि एक singular alvelois के साथ तो क्या होगा क्या effect होगा हमारी breathing पर respiration पर respiration एक complexity जो भी हम breathing भी हो लेते हैं तो breathing पर क्या effect होगा क्या breathing सेम रहेगी या नहीं obviously अगर आप पिछले दो examples से relate कर पाए हैं तो आप ज़रूर कहेंगे कि single alvelois का surface area वो कम है singular और numerous alvelois के comparison में तो जिसके कारण जो gas exchange है एक single alvelois के अंदर जो की बड़ी है उसके अंदर काफी कम होगा gas exchange और इस कम gas exchange के कारण हमारी body के अंदर कम oxygen पहुचेगा और CO2 भी कम rate से release होगा तो इससे हमारी organs के size पर भी effect पढ़ेगा हमारी overall height पर भी effect पढ़ेगा और brain development पर भी क्योंकि जो major oxygen है वो consume हमारा brain ही कर रहा है क्योंकि एक तरह से जहाँ energy metabolism जहाँ energy लग रहा है जहाँ RBC में भी इसका कुछ application हो सकता है RBC का जो size है वो सब को बता है I think earth class वाले student को भी बता होता कि bi-concave disc है जो कि कई advantage provide करता है like एक advantage तो यह है कि उसके bi-concave disc वाले size के कारण जो है वो thin capillaries को cross कर सकता है easily वो deform हो सकता है easily और दूसरा advantage यह है कि bi-concave disc का जो surface to volume ratio है वो काफी कम है एक sphere से compare करें तो उसका surface to volume ratio sorry काफी जादा है not come surface to volume ratio काफी जादा है तो surface to volume ratio जादा होने के कारण वो जादा speed से rate से gas exchange कर सकता है अगर तो अगर मैं सौसा हूं कि अगर मैं RBC का size increase कर दूँ यानि उसका volume भी increase होगा और उसका surface area भी लेकिन क्यूंकि square cube लोग के according volume जादा rate से increase होगा surface area के comparison में तो होगा यह कि RBC का size increase करने से RBC की जो diffusion rate है वो कम हो जाएगा में भी megaloblastic anemia है जिसमें RBC का size जो है एक काफी increase हो जाता है unusual हो जाता है तो में भी वहां भी इसका surface to volume ratio surface area to volume ratio कहीं effect डालता हो लेकिन क्यूंकि मुझे यह तो idea है कि megaloblastic anemia में का cause क्या है और उसमें RBC का size जो है वो unusually increase हो जाता है लेकिन मुझे इस बात का idea नहीं है कि उसका volume भी जो है उसी proportion में increase हो रहा है यानि conditional अलग हो जकती है और अगर volume proportion में increase नहीं हो रहा है तो conditional अलग होगी तो जो उस time पे arthropores होते थे उनका size काफी increase काफी काफी बड़ा था like 28 inch तक की dragonflies उस time exist करती थी मेरा जो phone है उसका size है 6.1 inch I guess यानि उससे 4.4 या 4.5 जो भी है उतना times बड़ी dragonflies और जहां तक मैंने dragonflies देखी है तो वो dragonflies I guess अपके time पे मैं भी 2-2 inch या 3 inch बड़ा size है 28 inch से लेके 2 inch कैसे है उस time पे एक reason यह है कि उस time पे जो season level था environment के इंदर वो काफी ज़ादा था आज के time पे कितना है किस percent उस time पे था 31 से 35 परसेंट तो ज़्यादा oxygen के presence के कारण insects या अर्थ्रोपोर्स बीना अपने try किया कि size को एक increase की ज़्यादा बड़ा increase की है ज़्यादा gases को absorb कर सकते थे लेकिन जैसे जैसे environment के अंदर gases का जो oxygen का है level है वो decrease हुआ तो होने क्या लगा अगर insect वही बड़ इसे और करना है और अपना existence इसे और करना है तो दो चीजे होनी चाहिए या तो उनका जो respirator system है या ट्रैकिया वाला या जो भी respirator system है उसको increase होना पड़े उसका surface area increase होना होगा लेकिन वह क्योंकि ट्यूबलाइक structure है तो ट्यूबलाइक structure को हम एक thin like alveloid वाला concept नहीं हो सकत और क्योंकि volume जादा rates increase होगा surface area के comparison में तो उस arthropode का size जो है मतलब weight भी काफी increase होगा क्योंकि volume के directly proportional है weight तो एक time पर जो insect है उसकी लिए जो इतना बड़ा size है वो एक disadvantage की रूप में हो जाएगा क्योंकि वो उसके flying को भी effect करेगा क्योंकि अब respiratory system ही इतना बड़ा size इतरा से है उसकी body के अंदर जो major जो इतरा से हिस्सा है weight का वो सिरोफ उसके respiratory system के कारण है तो बड़े size के कारण उस arthropode को disadvantage होगा जिसके कारण ऐसे gene जो है वो prevail करेंगे जो genes arthropode का size को decrease करेंगे जिससे उस arthropode का surface area to volume ratio increase होगा और जब surface area to volume ratio increase होगा तो gas diffusion easy हो जाए तो अब यह prokaryotes में कहां important बैठता है prokaryotes को अगर हम देखें यानि bacteria को हम देखें तो bacteria जो nutrient absorb करता है gases absorb करता है वो diffusion के त्रू करता है तो अगर एक bacteria जो enormous है वो काफी बड़ा है यानि उसका surface to volume इस surface area to volume कम है volume ratio कम है तो उसके अंदर volume बढ़ जाएगा काफी तो gas का diffusion उतना efficient नहीं हो और एक bacteria जो छोटा है जिसका surface area to volume ratio जादा है उसके अंदर gases का diffusion काफी efficient होगा एक तो यह बात यानि छोटे bacteria के अंदर gases का diffusion efficient होगा और बड़े bacteria के अंदर जितना बड़ा bacteria वो हो का size में उतना ही उसका surface area to volume ratio गटेगा और उतना ही gas का diffusion inefficient होगा यह तो हो पहले बाद और दूसरी बात यह है कि जब जब like volume increase होगा यानि cytoplasm भी increase होगा जो material है cell के अंदर हो भी increase होगा तो जो bacteria की energy requirements है वो भी increase होगी तो अगर gas molecule cell के अंदर पहुच भी गया तो एक corner से दूसरे corner पहुचने में भी time नगेगा क्योंकि बीज में जो साइटोप्लाजम है, जो लिक्विड है, बेक्टेरिया के अंदर वो भी काफी जादा हो गया है, तो हर एक कोर्णर में गैस को डिफ्यूज होने में, इवन जब सेल के अंदर पोच गया है गैस तब भी, तब भी काफी टाइम लगने वारा है, जो और स तो समज आ रहे हैं वेकिंडारयो Rod में इसे क्या ताकत है वका का साइज जो है वो ईतना वैरियबल है, उसके इतनी रेंज ज़दा क्यों है, तो उसके कई रीजन है, पहले रीजन तो यह है कि ye Hathem Here, nutrient absorption के लिए सिर्फ deep fusion पर based नहीं है, dependent नहीं है diffusion के अलावा endocytosis भी eukaryotes के अंदर possible है endocytosis को समझाने के लिए एक असान सक जांपा लेते हैं Pacman कभी गेम खेला है बचपन में जो हमारे यहां पर हमारे यहां पर तो वीडियो गेम की एक कोपी रहती थी हम उसको वीडियो गेम ही बोलते थे हमें cartilage अलगते से उसमें वो basically NES एक तरह से गेम स्टेशन था, उसकी कोपी थी, जो चाइना ने सबसे पहले चाइना ने बहुत दढले से कोपी की NES जो गेम सिस्टम है उसकी कोपी करकर की हमारे इंडिया में वीडियो गेम्स बेज़े हैं और जो भी जो पूर कंट्री थी उस टाइम पर जो फोर्ड नहीं कर सकते थी क्योंकि Sony का NES बहुत महंगा था मज़े की बात है कि जो NES की जो कोपी है उसको सेल करके ही ये OPPO कंपनी खड़ी हुई है तो OPPO की जो इनिशल जो ओफरिंग थी वो यही थी NES की कोपी तो उसमें गेम होता था पैकमेन तो पैकमेन में जो पैकमेन का जो करेक्टर होता था वो कुछ दोर्स को खाता था मैं उसको बच्पन में लड्डू बोलता था तो endocytosis भी वैसा ही है endocytosis में जो मेंब्रेन है वो इन्वेजिनेट करेगी है यानि फोर्ड हो जाएगी और उस जो भी nutrient है या solute है उसको अंदर गल्प कर लेगी तीसरा है मैं एकड़म प्लेबियन लेंवेज यूज कर रहा हूँ एकड़म लेंवेज यूज कर रहा हूँ certain tunnels like tunnels हैं जो जोड़ती है बाहर के environment और अंदर के environment को यानि plasma membrane को वोल की तरह मान दो जो बाहर के environment और अंदर के environment को separate करके बैठी है लेकिन उस वोल के बीच में कुछ-कुछ खिड़िकिया है tunnels हैं like जैसे transporter है channels है, pumps है जिनके तरूँ solute का exchange होता है जो eukaryotes के अंदर है उनके अंदर ये tunnels का expression काफी ज़ादा है यानि उनकी membrane पे ये जो खिड़िकिया है और ये जो गुफाया है ये काफी ज़ादा है उनका number जो है वो काफी ज़ादा है prokaryotes के comparison में जिसके कारण ये है prokaryotes में क्योंकि कुफाया और windows कम है तो solute का exchange भी कम होगा इन tunnels के तरूँ eukaryotes में क्योंकि tunnels काफी ज़ादा है और जिसके कारण solute का exchange भी काफी फास्ट होगा और इनके अलाबा जो proteins हैं जो solute को अंदर पहुचने के बाद लेके जाती है जा भी उनके destination है वो भी उसकी भी copies जो है eukaryotes के अंदर काफी ज़ादा है एक लेट से taxi है cell के अंदर जो solute को आने के बाद में लेके जाती है ER को एंडोपलाजमिक रेटी के लम तक लेके जा रही है कोई mitochondria के लेके जा रही है तो eukaryotes के अंदर ये taxi का नंबर काफी ज़ादा है तो eukaryotes के अंदर ये taxis का नंबर काफी कम है तो इसके कारण eukaryotes ensure करते हैं कि उनके size के साफ से उनको enough nutrients जो तरह उने चलिए वो मिल पाए कभी इस चीज़ जब हम कभी cancer के discuss करेंगे तो ये बहुर्ट इंट्रस्टिंग इसमें कि cancer cell के अंदर कैसे क्योंकि cancer cells rapidly dividing cells हैं तो उन cells के अंदर कैसे ये जो rate है solute का transport का वो कैसे increase हो जाता है कि rapidly dividing cells है तो उनकी energy requirements काफी जादा होंगी normal cells के comparison में तो उनके अंदर ये solute का transport जो भी है वो काफी increase होगा normal cells के comparison में तो कभी उस पर भी discuss करेंगे तो इन ही सब कारणों के चलते है eukaryotes का जो size है वो ज़्यादा उसकी range है prokaryotes के size के comparison में लेकिन जो अभी discovery हुई है ये हमारे bacteria की thriomal greater magnificence ये इसने researchers को जरूर confusion में डाला है जरूर एक नया excitement जगाया है researchers के अंदर क्यूंकि इस bacteria का काफी बड़ा size है एक reason तो ये है कि इसका जो size एक shape है वो filamentous है, two black तो वो जरूर surface area को increase करती है और diffusion को कुछ असान बनाती है लेकिन वो मैंने जमस्ता कि एक मातर reason है जिसके कारण इतना बड़ा size permissible हो सकता है या possible हो सकता है जुरूर कुछ underlying reasons है underlying mechanisms है जो इस bacteria को इतने से permit कर रहे है इतने बड़ा size sustain करने के लिए आने वाले समय में देखना होगा कि हम उन mechanisms को कब discover करते हैं क्योंकि उन mechanisms को discover करने के बाद हम यह जान पाएंगी early जो eukaryotes हैं उनके अंदर size इतना increase क्यों हो पाया कैसे और कैसी इस bacteria के अंदर भी इतना बड़ा size possible है और हमारा जो इक stereotypical idea था bacteria के बारे में की bacteria का size सिर्फ micrometer के अंदर एक fix है वो भी ज़रूर change हो आ रहे है और दूसरी interesting चीज एक one of the major difference पढ़ेंगे prokaryotes और eukaryotes के अंदर यह है कि जो prokaryotes हैं उनके अंदर जो genetic material है वो किसी एक membranous structure के अंदर stored नहीं यानि cell है cell के अंदर directly लिकर पढ़ा है हमारा genetic material और eukaryotes को देखें तो eukaryotes के अंदर cell है cell के अंदर nucleus है जो कि एक membranous structure है उसके अंदर genetic material stored है यानि genetic material को ज़्यादा safety provided है eukaryotes में और prokaryotes के अंदर ऐसा सब्स कोई membranous compartment नहीं रहता जिसके अंदर genetic material stored होता है लेकिन इस bacteria के अंदर ऐसा है membranous और वो भी एक singular compartment नहीं है काफी multiple compartments जिसके अंदर ये genetic material store है जो कि prokaryotes की आम प्रोपर्टी नहीं है prokaryotes के अंदर ये membranous compartment नहीं देखने को मिलता है जिसमें genetic material store हो ये भी एक surprising discovery है इस compartment का नाम हसा पेपेन है पेपेन को गन्फूज नहीं करना है पेपेन की प्रोटीन भी होता है जो प्रोटीलैटिक बेसिकली एंजाइन है पेपेन है पेपेन इसमें प्रोटीन करना इसको सही रहेगा जो कि एक membranous compartment इसमें डिसकावर किया गया है जिसके उन्दर genetic material store है तो देखना होगा कि आने वाले समय में researchers क्या को भी discover करते हैं इस bacteria के बारे में और जरूर ये bacteria हमारी bio physics की जो knowledge है उसको भी कुछ ने कुछ चेंज करेगा तो I think आज के लिए नहीं इनफ है क्योंकि ये plan नहीं था मेरा कोई podcast मनाना लेकिन आज मैंने status update बेखा एक दोस्का वो language तो मैं नहीं समझ पाया वो बंगाली language में था लेकि बहुत excitement है लोगों के अंधर ये इस दिस्कवरी के बारे में तो मुझे लगा कि थोड़ा बहुत कुछ explanation का कुछ में डालना चाहिए I think आज के लिए इतना इनफ हूँ आदे, पा आदे, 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 कर दो, कर दो, कर दो, कर दो. तो, कर दो, कर दो.